आज के इस वीडियो व्याख्यान में हम महादजी सिंधिया, जो कि मराठा राजनीति के एक प्रमुख नायक रहे, विशेषकर 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। पानीपत के युद्ध की पराजय से मराठा शक्ति को बहुत गहरा धक्का लगा था, किंतु सत्रह सौ बयासी की सालबाई की संधि तक मराठा सरदारों ने अपनी खोई हुई प्रतिष्ठा को कुछ अंशों तक पुनः प्राप्त कर लिया था और मराठों की इस खोई प्रतिष्ठा को पुनः प्राप्त करने में जिन दो मराठा राजनीतिज्ञों का विशेष हाथ था, वे थे महादजी सिंधिया और नाना फडणवीस। अब हम पहले महादजी सिंधिया के प्रारंभिक परिचय के बारे में देखते हैं। सिंधिया वंश का प्रथम व्यक्ति रानोजी सिंधिया था। रानोजी सिंधिया को पेशवा बालाजी विश्वनाथ ने एक जागीर प्रदान की थी और यहीं से सिंधिया वंश का उत्थान प्रारंभ हुआ था। रानोजी के पांच पुत्र थे, जिनमें से चार पुत्र पानीपत के युद्ध क्षेत्र में वीर गति को प्राप्त हुए थे, केवल एक महादजी बचे थे, अतः वे ही सिंधिया वंश की जागीर के उत्तराधिकारी बने। महादजी प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने कि पाश्चात्य ढंग से प्रशिक्षित सेना के महत्व को समझा। उन्होंने अपनी सेना का पाश्चात्य ढंग से पुनर्गठन किया। फ्रांसीसी सेना नायक डी बॉयन को अपनी सेना में नियुक्त किया, जिसके निरीक्षण में सेना को पाश्चात्य ढंग से प्रशिक्षित किया गया। इस प्रकार महादजी ने शीघ्र ही एक सुदृढ़ सेना का गठन कर लिया। सत्रह सौ बहत्तर में महादजी के प्रयत्नों के परिणाम स्वरूप मुगल सम्राट को मुगल सम्राट शाह आलम को दिल्ली की गद्दी पर बिठाया जा सका। प्रसन्न होकर मुगल सम्राट शाह आलम ने पेशवा को वकील मुतलिक की उपाधि दी और महादजी को नायक वकील मुतलिक की उपाधि दी। पेशवा नारायण राव की हत्या के बाद पूना दरबार में जो संघर्ष हुआ, उसके कारण महादजी को दस वर्ष दक्षिण में रहना पड़ा। सालबाई की संधि के बाद महादजी ने पुनः उत्तर भारत की ओर ध्यान दिया। अब हम पहले देखते हैं पेशवा और शाह महादजी और शाह आलम। सालबाई की संधि संपन्न करवाने का श्रेय महादजी को था। इस संधि के अवसर पर अंग्रेज़ों ने महादजी को आश्वासन दिया था कि वे दिल्ली में महादजी के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। सालबाई की संधि से महादजी का महत्व बढ़ गया। इस समय मुगल सम्राट शाह आलम आर्थिक समस्याओं में था, संकटों में था। वह अपनी समस्याओं के समाधान का दायित्व महादजी को सौंपना चाहता था।
महाजी अब दिल्ली की ओर बढ़ा। दिल्ली की ओर बढ़ते समय सत्रह जुलाई, सत्ताईस जुलाई सत्रह सौ तिरासी को ग्वालियर पर विजय प्राप्त की और उसके पश्चात सत्रह सौ चौरासी में गोहद के राणा को पराजित किया और गोहद पर अधिकार कर लिया। इसके पश्चात अक्टूबर सत्रह सौ चौरासी में महाजी आगरा पहुँचा। मुगल सम्राट शाह आलम इस समय आगरा में था। नवंबर सत्रह सौ चौरासी में मुगल सम्राट ने महाजी को नायक वकील मुतलिक की उपाधि दी। महाजी के विचार में यह सम्मान केवल पेशवा को ही दिया जा सकता था। अतः मुगल सम्राट ने बाद में यह उपाधि पेशवा को देकर महाजी को नायक वकील मुतलिक नियुक्त किया और मुगल साम्राज्य की समस्त व्यवस्था का भार महाजी को सौंप दिया। महाजी ने मुगल दरबार के अनेक विरोधियों का दमन किया, किंतु इससे महाजी का समय और धन बहुत नष्ट हुआ और उस पर 80 लाख रुपए का ऋण चढ़ गया। इस सब कार्य में महाजी को पूना से कोई सहायता नहीं मिली, क्योंकि नाना फडणवीस महाजी को संदेह की दृष्टि से देखता था। इधर अंग्रेज भी महाजी के बढ़ते हुए प्रभाव से सशंकित थे और उनके विरुद्ध षड्यंत्र रच रहे थे। अतः महाजी को सत्रह सौ चौरासी पिचासी में अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। अब हम देखते हैं कि महाजी और राजपुताना। जयपुर में सवाई जयसिंह की मृत्यु के बाद उसके पुत्रों ईश्वरी सिंह और माधो सिंह में उत्तराधिकार का संघर्ष हुआ था, जिसमें मराठों ने पहले ईश्वरी सिंह का और बाद में माधो सिंह का पक्ष लिया था। माधो सिंह द्वारा गद्दी ग्रहण करने पर उसने मराठों को चौथ देने का वादा किया था, किंतु सत्रह सौ छियासी तक जयपुर ने न तो मुगल सम्राट को कर दिया और न ही मराठों को चौथ चुकाई। अतः वकील मुतलिक होने के कारण महाजी ने जयपुर राज्य से दोहरी मांग की। जयपुर का शासक प्रताप सिंह मांग पूरी करने में असमर्थ था, अतः वह महाजी से युद्ध की तैयारी करने लगा। जोधपुर की सेना भी जयपुर की सहायता के लिए आ पहुँची। महाजी की स्थिति को कमजोर जानकर अनेक मुगल सैनिक राजपूतों के साथ मिल गए, फिर भी महाजी ने उनका सामना करने का निश्चय किया। 28 जुलाई सत्रह सौ सत्तासी को तूंगा के मैदान में एक युद्ध हुआ, जिसमें महाजी को विवश होकर पीछे हटना पड़ा, लेकिन तीन वर्ष बाद महाजी पुनः राजपूतों के विरुद्ध आ डटा।
जिसमें महाजी विजयी हुआ। जोधपुर की सेना भाग खड़ी हुई। महाजी सेना लेकर जोधपुर की ओर चल पड़ा और 10 सितंबर 1790 को मेड़ता का युद्ध हुआ, जिसमें जोधपुर की सेना पराजित हुई और जोधपुर के शासक विजय सिंह को महाजी के साथ संधि करनी पड़ी। इस संधि के अनुसार महाजी को 60 लाख रुपए सांभर तथा अजमेर का परगना प्राप्त हुआ। इस प्रकार फरवरी सत्रह सौ इक्यानवे में जयपुर के साथ संधि हुई, जिसमें चौथ के सत्रह लाख रुपए तथा मुगल सम्राट के वार्षिक कर की उचित रकम तय की गई। इधर जब तुंगा के युद्ध में शाह महाजी की पराजय हुई तो शाह आलम ने यह समझा कि महाजी का पतन हो गया, अतः वह पठान नेता गुलाम कादर के संरक्षण में चला गया और गुलाम कादर ने जुलाई सत्रह सौ अट्ठासी में शाह आलम को गद्दी से च्युत कर दिया। फिर अक्टूबर सत्रह सौ अट्ठासी में महाजी ने पुनः शाह आलम को दिल्ली की गद्दी पर बिठा दिया। तुंगा के युद्ध के बाद महाजी ने नाना फडणवीस को आर्थिक सहायता के लिए लिखा, लेकिन नाना ने सोचा कि महाजी उत्तरी भारत में एक पृथक राज्य स्थापित करना चाहता है, अतः नाना ने उसको सहयोग नहीं दिया। महाजी अपने आप को पेशवा का ही सेवक समझता था। सत्रह सौ बानवे में उत्तर भारत पर अपना प्रभाव स्थापित करने के बाद दक्षिण से बारह वर्ष दूर रहने के पश्चात वह पूना के लिए रवाना हुआ। वह नाना से अपने मतभेद दूर करना चाहता था, लेकिन नाना फडणवीस को यह संदेह हुआ कि वह भारत में अपना एक पृथक राज्य स्थापित करना चाहता है। इसलिए नाना ने लॉर्ड कॉर्नवालिस को सैनिक सहायता देने की प्रार्थना की, किंतु कॉर्नवालिस ने उसकी मांग को अस्वीकार कर दिया। सत्रह सौ बानवे से सत्रह सौ चौरानवे तक महाजी पूना में रहा, किंतु नाना ने सदैव यही प्रयत्न किया कि पूना में महाजी का महत्व न बढ़ने पाए। महाजी ने नाना के संदेह को दूर करने का भरसक प्रयास किया, किंतु नाना का संदेह दूर न हो सका। इसी बीच सिंधिया व होलकर में भी प्रतिद्वंदिता प्रारंभ हो गई। सिंधिया के सेनानायक ने सत्रह सौ तिरानवे में होलकर को लाखेरी के युद्ध में परास्त किया। इससे पूना में सिंधिया की प्रतिष्ठा अत्यधिक बढ़ गई। इसके कुछ ही दिनों बाद जून सत्रह सौ तिरानवे में महाजी बीमार हो गया और फरवरी सत्रह सौ चौरानवे में मराठा साम्राज्य के इस आधार स्तंभ की मृत्यु हो गई। जब हम महाजी के कार्यों का मूल्यांकन करते हैं तो पाते हैं कि वह अपने युग का एक सर्वश्रेष्ठ कूटनीतिज्ञ और सैन्य संचालक था। उत्तरी भारत में उसने मराठों के प्रभाव को स्थापित किया।
उसने ही सर्वप्रथम पाश्चात्य युद्ध शैली के महत्व को समझकर अपनी सेना को भी पाश्चात्य ढंग से प्रशिक्षित करवाया। दुर्भाग्य से नाना ने कभी महाजी पर विश्वास नहीं किया, लेकिन महाजी सच्चा स्वामी भक्त था। उसके पास इतनी सैनिक शक्ति थी कि यदि वह चाहता तो पेशवा और नाना दोनों को बंदी बना सकता था, किंतु महाजी के मन में ऐसा विचार ही उत्पन्न नहीं हुआ। यदि नाना ने महाजी को सहयोग दिया होता तो आज मराठों का इतिहास ही कुछ और होता। महाजी ने जब नाना फडणवीस को सहायता के लिए लिखा तो उसने नाना को अपनी पिछली सेवाओं की याद दिलाई और कहा कि हम सभी एक ही अधिपति की सेवा करते हैं। आप चाहे व्यक्तिगत रूप से मेरे प्रति ईर्ष्या रखते हों, लेकिन आप याद करें कि मोरोबा गुट के विरुद्ध मैंने आपकी सहायता की, सखाराम बापू को मैंने वश में किया और तलेगांव के युद्ध में अंग्रेज़ों को पराजित किया। यहाँ तक कि अंग्रेज़ों से युद्ध में सबसे अधिक भार मैंने ही वहन किया और उन सेवाओं को याद करें और अपने मन से संदेह को हटा दें। महाजी ने नाना को ये जो सब लिखा और कहा, उसे स्पष्ट है कि मराठा नाना की तुलना में महाजी की सेवाएं मराठा संघ को अतुलनीय थी और इसीलिए यदुनाथ सरकार ने महादजी सिंधिया को अपने समय के उत्तरी भारत के इतिहास में एक विशाल प्रतिभाशाली व्यक्ति बताया है। धन्यवाद।